अस्सलाम वालेकुम, मेरा आज का नया नावल है Noreena। ये पेश किया जा रहा है तैमूर अहमद की फरमाइश पर। नावल शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश किया करें। चलिए चलते हैं अब नावल की तरफ। Novel Noreena, writer Razia Butt. कोई सदमा ज़रूरी तो नहीं है, यूं ही रोने को भी जी चाहता है। मुरादों से जिन्हें पाया हो उनसे जुदा होने को भी जी चाहता है। तुम शरीक होगे? मुश्किल ही है। क्यों? इनविटेशन तो तुम्हें भी मिला है। मिला तो सबको है, फिर क्या बात है? मुफ्त इतना शानदार डिनर? वो तो है। हिल्टन में डिनर खाने का भी तसव्वुर भी क्या है। वाह वाह, क्या कहने। मैं तो उस पुरअसरार सी इमारत को रोज़ गुजरते हुए हसरत से तकता रहता हूँ। हम्म, तुम्हारे तज़ब्ज़ुब को मैं समझ नहीं सका। भाई जाना मुफ्त थोड़ी होगा। तो और क्या, तोहफे तहाइफ का सिलसिला भी है। ज़ाहिर है, जाने दो यार, इतने लोगों में हमें कौन देखेगा कि क्या लाया क्या नहीं। फिर भी नूर अहमद साहब की साहबजादी के सेहतयाबी का जश्न है, हमें कुछ तो ले जाना ही पड़ेगा। अरशद मियाँ, देखेंगे, दफ्तरों के तीनों अफसरों और हम चारों क्लर्कों को दावतनामा मिला है, जो कुछ वो लेंगे हम भी उसी के बराबर बराबर कोई चीज़ ले लेंगे। मसलन मसलन मसलन। जावेद खिलखिलाकर हंस पड़ा। दोनों दोस्त कैंटीन में बैठे चाय पी रहे थे। आज फर्म के मालिक नूर अहमद की तरफ से उन्हें दावती कार्ड मिला था। उनकी अकलौती बेटी Noreena की सेहतयाबी की खुशी में हिल्टन में डिनर दिया जा रहा था। वो क्या बीमार थी तफसील तो दोनों को पता नहीं थी। हाँ, दफ्तर में एक माह पहले कुछ चर्चे सुने थे। नूर अहमद साहब की बेटी अस्पताल में दाखिल है, उसका ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ गया है। हादसा हुआ था। हाँ, उसका मंगेतर उस हादसे में मौके पर ही हला हिलाक हो गया। दोनों लंबी ड्राइव के बाद घर वापस आ रहे थे कि ट्रक से गाड़ी टकरा गई। ये तो कई माह पहले की बात है। Noreena ने इस बात से बड़ा असर लिया। दो माह से वो बीमार है, घर पर इलाज मुआलजा होता रहा, अब अस्पताल दाखिल करवा दी गई है। ऐसी बातें सुनने में आती रही थी। दफ्तर के उस अमले का ताल्लुक चूँकि नूर अहमद के ज़ाती नौइयत का था, न स्टेटस के लेवल का, इसलिए ये लोग सुनी अनसुनी कर देते। लम्हे भर की हमदर्दी ज़रूर होती, फिर उन ज़ातों में उलझ जाते थे, फिर अपनी ज़ातों में उलझ जाते। हादसा तो बेशक बड़ा बेरहम हुआ था, लेकिन साहबजादी का इस हद तक असर लेना और अस्पतालों में एडमिट होकर इलाज मुआलजा करवाना उन लोगों की दानस्त में दौलत के चोंचलों के सिवा कुछ नहीं था। जावेद, अरशद, जमील और हुमायूं दफ्तरी अमले के आदमी थे, चारों क्लर्की करते थे। अपने मसाइल, अपने गम और अपनी खुशियाँ थीं। उन ऊंचे लोगों से दूरी का वास्ता था। काम करते थे, तनख्वाह लेते थे और उस तनख्वाह में कभी ना बन सकने वाले बजट ही के रोने रोया करते।
अरशद शादीशुदा ना था, लेकिन बीमार बाप, बूढ़ी माँ और तीन जवान बहनों की शादी का बोझ सर पर था। बड़े दोनों भाई अपनी बीवियों समेत अलग हो चुके थे। बड़ी बहन उस्तानी थी, दोनों मिलकर घर की गाड़ी खींच रहे थे। बहन के बालों की स्याही और चमक मादूम होती जा रही थी और चेहरे पर हकाई की तलखी ने सख्ती पैदा कर दी थी। अपने ही गम बहुत थे। नूर अहमद की बेटी की बीमारी से उसे क्या दिलचस्पी हो सकती थी? हुमायूं भी कुछ ऐसे ही हालात से दो चार था और यही हाल जमील का था। उसके सर पर अरशद की सी जिम्मेदारियां तो ना थीं, लेकिन घर में फरागत भी नहीं थी। बामुश्किल बाप बेटे की आमदनी से सफ़ेद पोश का भरम रखा जाता। घर अपना था, इसलिए इस तरफ से इत्मीनान था। शादी नहीं हुई थी, ये भी उसके लिए जैसे नेमत थी। जावेद का मामला भी वैसा ही था। गो माँ बाप या भाई बहनों की जिम्मेदारी नहीं थी। बाप अरसा हुआ फोत हो गया था। माँ पिछले साल अल्लाह को प्यारी हुई थी। दोनों बहनों की शादी हो चुकी थी। बड़ी बहन कुछ खाते पीते घर में गई थी। छोटी का मियाँ जावेद ही की तरह किसी प्राइवेट फर्म में क्लर्क था। दो भाई थे जो खुशहाल नहीं थे, फिर भी अपने अपने बच्चों और बीवियों की जिम्मेदारी उठाए ज़िंदगी का बोझ घसीट रहे थे। जावेद की शादी पाँच छः साल पहले एक मैट्रिक पास दोशीज़ा से हुई थी। फ़ाखरा शक्ल सूरत की अच्छी थी, वैसे भी समझदार लड़की थी। वालदैन गरीब थे। जावेद जैसा खूबरू जवान जो बसरे रोज़गार भी था, उनके लिए फरिश्ता रहमत था। जावेद का अपना घर नहीं था, ना ही बुरसे में कोई टूटी फूटी कोटरी मयस्सर आई थी। पुराना सा घर माँ ने हालात से नबरद आजमा होने के लिए बेचा था। अब जावेद अपनी बीवी और फूल जैसी बच्ची के साथ किराए के एक क्वार्टर नुमा घर में रह रहा था। मियाँ बीवी के दरमियान खलूस व मोहब्बत और एतमाद का रिश्ता मजबूत और मुस्तहकम था। सलीका और कफ़ायत शुआरी मिजाजों में रची बसी थी। छोटा सा दो कमरों, बरामदे और कच्चे सेन वाला घर दोनों की जन्नत था। कलील आमदनी उस जन्नत की बहारों पर कभी असर अंदाज नहीं हुई थी कि फ़ाखरा ने हालात से समझौता करने की तरबियत शुरू ही से पाई थी। खुदा ने खूबसूरत जवान मर्द की बाहों का सहारा दिया था और शादी के साल भर बाद ही चांद जैसी बच्ची देकर मुसर्रतों में इजाफा किया था। बच्ची को देख देख कर दोनों फूले न समाते थे। उसने नकूश बाप से लिए तो शहाबी संदूरी रंगत माँ से पाई थी। बड़ी सेहतमंद और बेहद प्यारी बच्ची थी। जावेद को तो बच्ची से मजनूनाना हद तक प्यार था। उसकी पैदाइश से पहले ही उसने फ़ाखरा के कान में मोहब्बत से सरगोशी की थी। तुम्हें शायद बेटे की ख्वाहिश हो, लेकिन पहल मेरी है। मुझे प्यारी प्यारी मोटी ताज़ी हंसती मुस्कुराती बेटी चाहिए। फ़ाखरा शर्म हया से सुर्ख होकर बोली थी, मुझे क्या पता क्या होगा, मैं दुआ करता रहता हूँ, खुदा करे आपकी दुआ पूरी हो जाए। उसकी दुआ पूरी हो गई थी। उसकी ख्वाहिश का भरम खुदा ने रख लिया था और आठ पाउंड की सेहतमंद बच्ची जिसके बाल रेशम की तरह मुलायम और रात की तारीकी की तरह स्याह थे, जिसकी आंखें बड़ी बड़ी थीं और लंबी काली पलकें गुलाबी गालों तक साया फगन हुई थी, जिसके होठों पर शायद पैदाइशी मुस्कुराहट थी, जावेद के बाजों में आ गई। वो कितना खुश था उसका इजहार नहीं कर पाता था। वो जाने कहाँ से पैसों की कांट छांट कर कर के बच्ची के लिए खुश रंग फ्रॉक और प्यारे प्यारे खिलौने लाया करता। पहले वो सिगरेट पीता था, अब बिल्कुल बंद कर दिए थे। महदूद आमदनी को वो इसी तरह ही तो एडजस्ट कर सकता था।
फाखरा उसके ज़ाती खर्च की इस कांट छांट पे बिगड़ जाती। आप ऐसा क्यों करते हैं? बच्ची को इन चीज़ों का आदी ना बनाएं। वो बच्ची को सीने से चिमटा कर कहता, तुम जलती हो ना, लेकिन मैं कह दूं कि तुमसे भी मुझे अब तक वही प्यार है। वो मुस्कुरा देती। जलने का क्या सवाल था, बच्ची तो उसकी भी जान थी। उसके दम से तो घर में जैसे फिरदौसी रानाइयाँ उतर आई थी। बहारें ही बहारें मुस्कुराती थी। उसे भी बच्ची से बहुत प्यार था। उसने खुद भी तो अखराजात में कफ़ायत कर दी थी। चाय की शौकीन थी, लेकिन पत्ती, दूध और चीनी का खर्चा कम करके कुछ पैसे तो बेबी के लिए बच जाते थे। वक्त गुजर रहा था। दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे से छुपा छुपा कर पैसे बचाते थे और बेबी के लिए चीज़ें ख़रीदते थे। दोनों बच्ची के दीवाने थे। आज उसे फर्म के मालिक की तरफ से दावतनामा मिला तो वो इसीलिए उधेड़ बन में पड़ गया। अरशद जाने पर बाजीद था और वो टाल मटोल कर रहा था कि चालीस पचास रुपये का तोहफ़ा भी देना पड़ा तो ये बेबी की हक तलफी होगी। अब तो वो चार साल की हो रही थी और फरमाइश करने की भी आदी थी। लेकिन अरशद ने उसे दलीलें देकर कायल कर ही लिया था। इतने लोगों के तहाइफ होंगे, हम भी कोई छोटी मोटी चीज़ दे देंगे। और फिर खुद ही उसे एक बात सूझी, सुनो जावेद। हूँ, यूँ करते हैं कि हम चारों पैसे डालकर कोई चीज़ खरीद लेते हैं। ठीक, बिल्कुल ठीक, पंद्रह पंद्रह बीस बीस रुपये डाल लेते हैं, जमील और हुमायूं भी रजामंद हो जाएंगे। ये रही ना बात, सांप भी मरे लाठी भी ना टूटे। बिल्कुल बिल्कुल, हिल्टन में ऐसी गैदरिंग में हम लोग जाने का कभी सोच भी सकते हैं? मज़ा रहेगा, ज़रा की ज़रा देर ऊंचे लोगों में हम भी शामिल हो जाएंगे। जावेद हंस पड़ा। चाय पीकर दोनों उठ खड़े हुए। बात क्या है? फाखरा ने पूछा तो जावेद मुस्कुराते हुए बोला, भली लोगों भली लोग डिनर पे मदूं, इसलिए कह रहा हूँ कि शादी वाला अकलौता सूट निकाल कर इस्त्री कर दो। फाखरा ने मुस्कुराते हुए पूछा, किसने डिनर पर बुलाया? फर्म के मालिक ने। ओ अच्छा। फाखरा खुशी और तफाकर के एहसास से फूल कर इतराई। नूर अहमद साहब ने बुलाया है? हाँ। घर पे? नहीं, हिल्टन में। मज़े हैं। फिर मुस्कुरा कर बोली, सिर्फ आप ही को बुलाया है, मुझे नहीं? जी नहीं मोहतरमा, सिर्फ स्टाफ को दावत दी है, मुझे मखसूस दावत नहीं मिली। अल्लाह, आप तो ऐसे चिड़चिड़े हो रहे हैं, बीस पच्चीस रुपये खामखा ज़ाया होंगे। जावेद ने तोहफ़ा देने की तजवीज़ उसके गोशे गुजार की तो वो हंस कर बोली, ऐसी कंजूसी भी क्या, फिर आपने फर्म के मालिक की दावत पर जाना है, सौ पचास खर्च हो भी जाते तो क्या था, मालिक की नज़रों में आ जाते। रहने दो, हम ऐसे ही भले, दौलतमंदों के चोंचले हैं सब, मुझे तो अरशद ने मजबूर किया था वरना जाता ही नहीं। जाना तो ज़रूर चाहिए था, फाखरा बोली। बेबी कहाँ है? छोड़ो इन बातों को। जावेद ने बच्ची को पुकारा। सो रही है, आहिस्ता बोलिए, फाखरा ने कहा। जावेद बरामदे से कमरे में आ गया। बिस्तर में वो बेखबर सो रही थी। उसने आहिस्ता से झुककर बच्ची की पेशानी चूम ली। फाखरा ने बक्से में तय करके रखा गरम नेवी ब्लू सूट निकाला। ये सूट जावेद कभी कभार ख़ानदान में शादी के मौक़ों पर पहना करता था। फाखरा ने सूट पलंग पर फैला कर रखा। हाय, ये फैशन तो अब पुराना हो चुका।
अब तो इतने बड़े बड़े कॉलर कोई नहीं पहनता और पतलून की मोरी भी। चलो रहने दो, मैं कौन सा फैशन शो में जा रहा हूँ, फर्म के मालिक का बुलावा है, वरना जाने को किसका काफिर का जी चाह रहा था। इसके साथ टाई वो दो पड़ी हैं, सुर्ख फूलों वाली नीली, यही ठीक है। और कमीज़ क्रीम कलर है ना, पुरानी है। क्या हुआ, बस ठीक तरह से प्रेस कर दो। फाखरा ने बड़ी मेहनत से सूट इस्त्री किया, जूतों पर पॉलिश लगाई, रुमाल, जराबें और टाई भी इस्त्री करके रखी, कमीज़ कॉलर के करीब से घिसी थी, उसे रफू कर दिया। जावेद ने नहा धोकर कपड़े पहने और शीशे के सामने अपना चेहरा मुख्तलिफ जावियों से देखते हुए बाल बनाने लगा। फाखरा उसकी पुश्त पर खड़ी मुस्कुरा रही थी। क्या ठाट है हमारे, वो मुस्कुराया। पुराने कपड़ों में भी शहजादे लग रहे हैं, पुराने रईस हैं जनाब। बिल्कुल, उसने प्यार से उसे देखा। जावेद ने शोखी से झुककर उसको प्यार किया। अल्लाह, वो शर्मा गई। जावेद को उस पर बेहद प्यार आने लगा। अब जाइए भी। फाखरा उसके बाजुओं से अपना आप छुड़ाते हुए बोली, जा रहा हूँ। साइकिल पर जाएंगे? नहीं, मोटर पर। किसकी मोटर पर? भली लोग, साइकिल के सिवा और किस पर जाऊंगा? हाय नहीं, रक्शे पर चले जाइए, हिल्टन जा रहे हैं और साइकिल पर। फाखरा के इसरार पर उसने रक्शे के पैसे खर्च करने का कड़वा घूंट भर लिया। बीवी और बच्ची को प्यार किया और घर से बाहर आ गया। धीमी धीमी पुरअसरार सी रोशनियों में लोगों से भरा हॉल, आहिस्तगी और शाइस्तगी से बातें, दबे दबे कहकों में खुशी और मुसर्रत का इजहार, प्लेटों और चमचों की खनक, खाने की इश्तिहा आमेज़ खुशबू और चाको चौबंद वर्दी पोश पहरों का पहरों का हुस्न कारकर्दगी हल्के हल्के म्यूज़िक की लहरों के संग बेहद भला लग रहा था। शहर की चोटी के लोग आए थे, बेहतरीन लिबासों और बेहतरीन परफ्यूम्स इस्तेमाल की हुई थी। एयर कंडीशन हॉल में खाने की खुशबू और परफ्यूम्स की महक मिलकर सांसों के ज़रिए इंसानी वजूदों में उतर रही थी। सेल्फ सर्विस थी, लोग खाना प्लेटों में ले लेकर टोलियों की सूरत खड़े खा रहे थे। नूर अहमद खुद भी हर मेहमान के पास जा रहे थे। उनकी साहबजादी भी लोगों में बट बट रही थी। खूबसूरत प्लेन साड़ी में उसका खूबसूरत सरापा निखरा निखरा था। वो बिलाशुबा हसीन लड़कियों में शुमार हो सकती थी। उसके चेहरे पर हर चंद की ताजगी और बशाशत नहीं थी, फिर भी बड़ी पुरकशिश और जाजिब नज़र थी। जावेद, अरशद, जमील और हुमायूं का अपना ही ग्रुप था। वो लोगों की तरह बेबाकी और बेतकल्लुफ़ी से प्लेटें उठाए हॉल में कभी इधर और कभी उधर भी नहीं जा रहे थे। अरशद और हुमायूं का तो पहला मौका था। जावेद एक दफ़ा यहाँ पहले भी आ चुका था और जमील तो कभी कभी चाय या खाना यहाँ दोस्तों के साथ खा लिया करता। फिर भी चारों झुके झुके खड़े थे, ज़्यादा हंस बोल भी नहीं रहे थे। ये एहसास था कि कोई हरकत या बात खिलाफ तहजीब सरजद ना हो जाए। चारों ने खाना भी ठीक तरह से नहीं खाया और प्लेटें रख दी। नूर अहमद उन चारों की तरफ भी आए। हेलो, आप लोग आए हैं, शुक्रिया, कुछ खाए पिए? वो हंस हंस कर कह रहे थे। दफ्तर वाले नूर अहमद साहब और हिल्टन के हॉल वाले उस नूर अहमद साहब में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। आओ भाई, खाओ पियो, चलो मीठा ले लो, हर किस्म की डिश पड़ी है। नूर अहमद ने उन्हें खाने की तरफ ले जाते हुए कहा।
Noreena अपने दो तीन मिलने वालों के साथ खड़ी थी। नूर अहमद को अपनी किसी दोस्त से मिलाना था। डैडी, वो उन्हें देखकर बोली। जी बेटे, नूर अहमद ने कहा। लेकिन बेटे जी तो आंखें पूरी की पूरी खोले जावेद को तके जा रहे थे, यूं जैसे कोई माफ़कुल फितरत चीज़ देख ली हो। जावेद सटपटा गया, उसका चेहरा सुर्ख हो गया। डैडी। Noreena ने बाप का कंधा पकड़ लिया, उसका वजूद होले होले कांप रहा था। क्यों बेटे? नूर अहमद ने बेटी की नज़रों का ताकुब किया। असलम। Noreena ने जावेद की तरफ इशारा किया। वो अब भी आंखें फैलाए उसे तके जा रही थी। उसकी सहेलियां उसकी पुश्त पर खड़ी थी, वो भी जावेद को देखने लगी। नूर अहमद ने बेटी को थपथपाया। बेटे, ये मेरे ऑफिस के आदमी हैं, इनका नाम जावेद है। उसने भी यकीनी से सर नफ़ी में हिलाया। वैसे माफ़ कीजिएगा जावेद साहब, आपकी मुशाबत असलम से बहुत ज़्यादा है। इस लिबास में इस वक्त तो वाकई आप। Noreena बाप से हाथ छुड़ाकर जावेद की तरफ आई, उसको सरतापा गौर से देखा। जावेद शर्म से सुर्ख हुआ जा रहा था। बहुत से लोग उनके गिर्द जमा हो गए। आप असलम के भाई हैं? Noreena ने बराह रास्त जावेद पर सवाल किया। जावेद ने नफ़ी में सर हिलाया। Noreena की आंखें हैरत से और फैल गई। कोई और रिश्तेदारी? नहीं। ओह खुदाया। हैरत से फैली आंखें बंद होने लगी। नूर अहमद ने लपक कर बेटी को थाम लिया, वो शायद गिरने को थी। Noreena की मम्मी भी उधर आ गई। एक लम्हे को उसने भी जावेद को हैरत से देखा। आप किस कदर असलम से मिलते हैं? Noreena को उस मुशाबत से हैरानगी हुई थी। वो अपनी बेटी की तरफ मुड़ी। वो होश में ही थी, लेकिन कुछ नकाहत महसूस करने लगी थी। उसकी मम्मी और दो तीन सहेलियां उसे हजूम से निकाल कर ले गई। जाते समय भी वो मुड़ मुड़ कर जावेद को देख रही थी। रात बड़ी सर्द और तारीक थी। डिनर के ख़ात्मे से पहले ही जावेद हॉल से बाहर निकल आया था। Noreena की हरकत से वो बहुत से लोगों की नज़र में आ गया था। वो अपनी ज़ात को मौज़ू बनता देखकर कुछ नदामत, कुछ झिझक और कुछ शर्मसारी की कैफियत महसूस करने लगा। इसीलिए लोगों से तो क्या, अपने ग्रुप के लोगों की नज़रों से भी बचकर बाहर आ गया था। वसी और तवील बरामदे में आकर उसने सर्दी की कपकपी महसूस की। एक नज़र उसने अपने पीछे बंद होने वाले शीशे के दाखिली दरवाजे पर डाली, जहां मुगलिया दौर की याद ताज़ा करने वाले दरबान खड़े थे। वो एकदम वहां से हट गया। बाहर निकला। होटल के अहाते में लॉन के बैरूनी तरफ और बरामदों के आगे कारें खड़ी थीं। लंबी लंबी चमकीली कारें, जो बाहर की गुबार आलूद रोशनी में भी चमक रही थीं। जावेद दरमियानी सड़क पर होते हुए बाहर फाटक की तरफ जाने लगा। जाने क्यों इसे एहसास हो रहा था कि वो गलत जगह पे आ गया था। बड़े गेट से बाहर निकल कर सड़क पर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए वो आज रोनमा होने वाले वाक़े के मुतालिक सोचने लगा। क्या कभी किसी गैर से इतनी भी मुशाबत हो सकती है कि नज़रें धोखा खा जाएं? उसने सोचा। ऐसा मुशाहिदा उसने तो कभी नहीं किया था। फिर उसे ख्याल आया कि Noreena अपने मंगेतर की हादसाती मौत से इतनी मुतासिर हुई थी कि कई माह ज़हनी तवाज़ुन कायम नहीं रहा था। शायद अब भी तवाज़ुन की कोई कड़ी ढीली हो।
मुस्कुराहट आपो आप उसके लबों पर आ गई। सर्द रात और तारीख होती जा रही थी, खून मुंजमद कर देने वाली हवाएं चल रही थी। सड़कें तकरीबन सुनसान थी, कभी कोई गाड़ी जन से करीब से गुजर जाती और दूर कहीं से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आती। बिजली के खंभे के नीचे रुक कर उसने कोट आस्तीन खींची, बाजू रोशनी में लाते हुए घड़ी पर निगाह डाली, ग्यारह बजने वाले थे। जावेद जिसके घर में सरे शाम ही रात उतर आती थी और जो अपनी महबूब बीबी और अजीज़ बच्ची के साथ नौ बजे से पहले ही बिस्तर में घुस जाया करता, ग्यारह बजे रात काफ़ी देर थी। उसे फाखरा का ख्याल आ गया। वो अकेली थी और यकीनन उसके इंतज़ार में जाग रही थी। हो सकता है डर भी रही हो, इतनी रात गए तक वो कभी उस घर में अकेली नहीं रही थी। उसके कदम तेज़ी से उठने लगे। माल अबूर करके वो ज़ेली सड़क पर उतर गया और फिर अपने घर की तरफ जाने वाली सड़क पर हो लिया। यहाँ ज़िंदगी अभी बेदार थी। मन चले नौजवान किसी किसी दुकान पे बैठे खुशकपियों में मसरूफ़ थे। बैटरी और पान खाते चौकों में जमघटों की सूरत खड़े थे। माल पर छाया सकूत यहाँ दरहम बरहम था। वो तेज़ तेज़ कदम उठाए जा रहा था। फाखरा की तन्हाई के ख्याल से परेशान भी था। जी तो चाहा यहाँ से रक्षा ले ले और जल्दी घर पहुँच जाए, लेकिन फिर इस ख्याल को जहन से निकाल दिया। इतना रास्ता तो उसने पैदल चल के तय कर लिया था, अब थोड़ी दूर ही जाना था। ख्वामख्वाह पैसे ज़ाया नहीं करना चाहता था। रात के समय यहाँ से भी तो रक्शे वाला इतने पैसे मांगेगा कि उसे सुनकर झरझरी सी आ जाएगी। उसने कोट के कॉलर उठाकर गर्दन को ढांप लिया था और दोनों हाथ सर्दी से बचने के लिए कोट की जेबों में डाल दिए थे। एक जेब अंदर से उधड़ी या फटी थी, उसकी उंगलियां बार बार उस सुराख में घुस जाती। उसने गैर शऊरी तौर पर कई बार बाहर से जेब पर निगाह डाली थी, बाहर से जेब सलामत थी। उसे अपनी औकात और आज के डिनर का सोचकर हंसी भी आ रही। कैसे कैसे चौधरी लोग आए हुए थे, क्या शानदार सूट पहने थे मर्दों ने। औरतों की तरफ तो उसने ज़्यादा ध्यान ही नहीं दिया था, फिर भी ये एहसास ज़रूर हुआ था कि उन औरतों जैसा कोई भी लिबास, कोई भी साड़ी और कोई भी जोड़ा फाखरा के पास नहीं है। जाने क्यों इस सोच ने उसे उदास सा कर दिया। वो अपने अंदर होले होले उतरने वाली उदासी को साफ तौर से महसूस कर रहा था। वो अपने घर के दरवाजे पर पहुंचा तो गली के कुत्तों ने भौंकना शुरू कर दिया। हट तेरे की! उसने एक रोड उठाया और भौंकते कुत्ते को मारते हुए बोला। रोड उठाया। अपनी गली के हो और यूं भौंक रहे हो जैसे मैं नहीं कोई चोर आया है। कुत्ते परे हट के उसने दरवाजे पर दस्तक दी। कौन? फाखरा की आवाज़ आई। जावेद को यूं लगा जैसे वो दरवाजे के पास ही खड़ी थी। खोलो फाखरा, मैं हूँ, जावेद ने कहा। फाखरा ने दरवाज़ा खोला तो वो तेज़ हवा के रेले की तरह अंदर दाखिल हुआ। फाखरा दरवाज़ा भी बंद न कर पाई थी कि जावेद ने उसे बाजुओं में समेट लिया। दरवाज़ा तो बंद करने दें, फाखरा कसमसाई। बहुत देर होगी, तुम अकेले में घबरा रही होगी, जावेद ने उसे छोड़ते हुए माजरताना अंदाज में कहा। वो खूबसूरत अंदाज से मुस्कुराई और कुंडी बंद करके जावेद के पीछे पीछे चली आई।
सहन अबूर करके दोनों बरामदे में आए। सर्दी बहुत है आज, जावेद ठठरा रहा था। जल्दी से अंदर चलिए, बिस्तर में घुस जाएं, मैं चाय बना कर लाती हूँ। रहने दो, इस वक्त चाय कहाँ बनाओगी? कोई बात नहीं, एक मिनट में लाती हूँ। जावेद कमरे में चला गया। फाखरा चाय बनाने बावर्ची खाने में घुस गई। काली गर्म शॉल में उसने अपना सर मुंह लपेट रखा था। जावेद अंदर चला गया। कमरा खासी गर, खासा गर्म था। कोयलों की अंगीठी एक तरफ पड़ी थी। आग बुझ चुकी थी, लेकिन अभी फिजा गर्म थी। जावेद ने कोट उतार कर कुर्सी पर फेंका। टाई की गिरा खोलकर पलंग के किनारे पर टिकते हुए जूते उतारने लगा। बेबी सोई हुई थी। उसका चेहरा सुर्ख था। स्याह बालों की लटें चेहरे पर झुकी थी। उसके चेहरे पर फरिश्तों की सी मासूमियत थी। जावेद को उस पर बेतरह प्यार आ गया। सोई हुई बच्ची के माथे और गालों को चूमकर वो खुशी से फूले नहीं समाया। कपड़े बदल कर वो बेबी के बिस्तर में घुस गया। जब फाखरा चाय बनाकर लाई तो वो करवट के बल बेबी पर झुका उसे प्यार कर रहा था। हाय, इसे जगा ना दीजिएगा, आपके जाने के बाद जाग गई थी, बड़ी मुश्किल से थोड़ी देर हुई है इसे सुलाया है। जावेद सीधा होकर फाखरा की तरफ देखकर मुस्कुराया। यार बड़ा जलती हो मेरी बच्ची से तुम। फाखरा ने एक अदाए दिल फरेबी से सर को झटका दिया, प्याली उसकी तरफ बढ़ाई। जावेद ने एक हाथ से प्याली पकड़ी, दूसरे हाथ से फाखरा की कलाई एक हल्के से झटके से उसे अपने पहलू में गिरा लिया। अल्लाह, चाय ना गिर जाए बेबी पर। फाखरा ने अपना आप छुड़ाना चाहा, लेकिन जावेद ने उसके गाल को होंठों से छू ही लिया। चाय पीकर जावेद ने प्याली मेज़ पर रख दी, फिर फाखरा को भी अपने साथ ही बिस्तर में घुसा लिया। कैसी रही आज की दावत? फाखरा उसकी छाती पर अपना बाजू रखते हुए बोली, बहुत अच्छी। जावेद को यकदम Noreena की हरकत याद आ गई, वो कुछ खो सा गया। बहुत से लोग आए होंगे? उसने पूछा। हाँ बहुत से। नींद आने लगी है? हाँ। फाखरा आहिस्तगी से बिस्तर से निकली। उठिए जनाब, अपने बिस्तर पर जाइए, फाखरा ने कहा। अब मैं यहीं सोऊंगा। बेबी, उसे पड़ा रहने दो, मेरे साथ ही सोएगी। उसने करवट बदल ली। दूसरे पलंग पर फाखरा जा लेटी। बच्ची को उसने आहिस्तगी से अपने बिस्तर पर खींच लिया। क्यों क्यों? जावेद ने गर्दन मोड़कर देखा। मेरे पास सोएगी और तुम मेरे पास आ जाओ। फाखरा का हाथ पकड़कर उसने अपने बिस्तर में घसीट लिया और बड़ी गर्मजोशी से बाजों में भर लिया। वो अपने प्यार का ज़्यादा से ज़्यादा इजहार शऊरी तौर पर कर रहा था। Noreena मुज़्तरब व बेचैन थी। रात मम्मी डैडी ने उसे घर भेज दिया था। जावेद को देखकर उसकी जो हालत हुई थी, उन्हें ख़दशा था कि फिर नर्वस ब्रेकडाउन ना हो जाए। रात उसे ट्रैंक्विलाइज़र देकर सुला दिया गया था, लेकिन सुबह जब वो बेदार हुई तो मुज़महिल और परेशान थी। अपने खूबसूरती से आरास्ता कमरे में नरमो गरम बिस्तर में जब उसकी आंख खुली तो ज़हन में पहला ख्याल रात वाले वाक़े का आया। वो उसी के बारे में सोचने लगी। वो होश में थी, कोई ज़हनी दबाव भी महसूस नहीं हो रहा था, इसलिए सोचों का रुख सही सिम्त था। वो असलम से कितनी मुशाबहत रखता है, चलने का अंदाज़ बिल्कुल वैसा है, हंसता भी तो उसकी तरह है, आंखें बिल्कुल असलम की हैं। वो सोचों में गुम थी कि मम्मी कमरे में आ गई। हेलो नूरी। जी मम्मा। उठ गई? जी, देर से बेदार हूँ जी, बिस्तर से निकलने को नहीं चाह रहा।
मैं एक घंटा पहले भी तुम्हें देखने आई थी, तुम सो रही थी। उसकी मम्मी बेड के किनारे पर बैठते हुए उस पर झुक गई और उसके तराशीदा बालों में प्यार से उंगलियां उलझाते हुए उसकी पेशानी चूम कर बोली, तबीयत तो ठीक है ना? Noreena ने बड़ी सच्चाई से नफ़ी में सर हिलाया। क्यों बेटे? माँ का दिल धक से रह गया। बस बड़ी डिप्रेशन हो रही है। ओह नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा हो रहा है मम्मी। मम्मी चंद लम्हे चुप रही, मुतफ़क्किर सी नज़र आई। उनके खूबसूरत और हल्के से मेकअप वाले चेहरे पर तफक्कुर और परेशानी के साए रेंगे। Noreena ने एक नन्हा सा कहकहा लगाया। मम्मी डर गई। ये डर उनकी फैली फैली आंखों से झलक रहा था। Noreena, वो घबरा कर बोली। जी मम्मी, उसने कहा। तुम ठीक नहीं हो, वो अंग्रेज़ी में बोली। मैं तुम्हारे डैडी को बुलाऊं? मैं ठीक नहीं हूँ, ठीक हूँ भी, आप परेशान ना हो। मेरा नर्वस ब्रेक डाउन नहीं होगा। वैसे भी रात वाले आदमी से मुतासिर ज़रूर हूँ। मम्मी उठकर जाने लगी थी, उसने हाथ पकड़कर फिर बेड पर बिठा लिया। तुम्हारे ज़हन में हर वक्त असलम का ख्याल ही होता है ना? मम्मी दुख से बोली। इसीलिए उस शख्स को तुमने मामूली सी मुशाबहत पर। नहीं मॉम नहीं। उसने अपना माथा मम्मी के हाथों पर रख कर करवट बदल दी। Noreena घबराए नहीं मम्मी, मैं पागल नहीं हूँ, लेकिन आप ये भी झुठलाने की कोशिश ना करें कि वो शख्स असलम से पूरी पूरी मुशाबहत रखता है। मैं उससे मिलना चाहूँगी। ठीक है, वो डैडी के दफ्तर का आदमी है। हाँ, मैं उससे मिल सकती हूँ, नो प्रॉब्लम। आप फ़िक्रमंद ना हो, मैं डैडी से ख़ुद बात करूँगी। ठीक है। मम्मी चंद लम्हे बैठी रही, उनकी आंखों में कर्ब व अज़ियत के वाज़ेह तासुरात थे। उठो, तैयार हो जाओ, दिन काफ़ी निकल आया, नाश्ता नहीं करोगी? करूँगी, क्यों नहीं? तुम नाश्ते की मेज़ पर, हम नाश्ते की मेज़ पर तुम्हारा इंतज़ार करेंगे। मम्मी उठ खड़ी हुई। Noreena, फ़िक्रमंद होना तुम्हारी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। एक लंबी गहरी सांस लेकर Noreena ने माँ की तरफ देखा। मम्मी कमरे से निकल गई। अपनी अकलौती बच्ची के दुख से वो यज़मुर्दा हो रही थी। कमरे से निकल कर वो कॉरिडोर में आई तो उनकी आंखों में आंसू थे जिन्हें वो दिक्कत बहुत दिक्कत से ज़ब्त नहीं कर सकी। Noreena उनकी अकलौती बेटी थी। पहले बच्चे के मरने के बाद ऊपर तले दो एबॉर्शन हुए थे और जब बड़ी मिन्नतों मुरादों और इलाजों मुआलजे के बाद Noreena पैदा हुई तो उनकी खुशियों का ठिकाना नहीं था। लेकिन ये खुशियाँ मर जाने को थीं जब तीन दिन की बच्ची को नमूना नमूनिया हो गया और वो मौत व हयात की कश्मकश में कई दिन रही। माँ बाप के लिए ये आज़ार ऐसा था कि बर्दाश्त न कर सकने के बावजूद बर्दाश्त कर रहे थे। पाँच छः साल की थी कि झूले से गिरकर बाजू टूट गया। छः सात माह उसकी बाजू की वजह से माँ बाप की खुशियाँ जंग आलूद हो गईं। अगर इस दौरान दो बेटे भी हो गए थे फिर भी बच्ची से शायद ज़्यादा ही प्यार था। और फिर ये बात भी तो एक सच्चाई है कि शिकस्ता हो तो अजीज़ तर। Noreena माँ बाप की जितनी प्यारी थी, दुख और तकलीफ़ें उतनी उसे ताका करती थीं। नौ दस साल की उम्र में टाइफाइड हुआ, नौ जान के लाले पड़ गए। डॉक्टरों का ख्याल था बुखार में अगर वो बच भी गई तो कोई ना कोई उज़्व ज़रूर मुतासिर हो जाएगा।
वो तो खुदा ने खैरियत ही रखी। कमज़ोरी एक अरसे तक रही, लेकिन कोई उज़्व मुतासिर नहीं हुआ। बच्ची की तकलीफ़ों ने मम्मी डैडी के दिल को गदाज़ कर दिया था। वो बेटों से ज़्यादा बेटी की दिलजोई में लगे रहते। खुदा ने दौलत और ज़िंदगी की हर आसाइश से नवाजा हुआ था। हल्का अहबाब वसी था, ख़ासे लोग थे, लेकिन Noreena पर कोई ना कोई अफ्ताद ऐसी आ पड़ती कि सारी खुशियों के रंग फीके पड़ जाते। हर बीमारी तो जैसे उसी पर आजमाने के लिए वजूद में आई थी। बचपन इस तरह गुजरा, जवानी में बीमारियों से तो पीछा छूटा, लेकिन और रोग लग गए। सत्रह अठारह साल की थी कि मम्मी ने अपने रिश्ते के भतीजे से निकाह कर दिया। वो अमेरिका में था और वहाँ के माहौली और माशरे माशरे में जज्ब हो चुका था। रुखसती की नौबत ही ना आई और उसने तलाक दे दी। Noreena और माँ बाप के लिए ये सदमा जानलेवा था। Noreena तो तीन साल नॉर्मल नहीं हो सकी। तलाक की अजियत से नबरद आज़मा होना भी तो सहल ना था। खुदा खुदा करके वो संभली। बीस इक्कीस बरस की हो चुकी थी। मम्मी मुतफ़क्किर रहने लगी। एक कहीं रिश्ते की बात चलाते हुए भी डरती थी। तलाक का दाग लग चुका था। अपनों ने दगा दिया था, दूसरों पर क्या एतमाद। लेकिन माँ बाप हौसलेमंद थे। आंधियों में भी जीने की राह बना ली थी। सोशल थे, लोगों के हजूम में घिर कर अपनी परेशानियां मिटा लिया करते। तकदीर पर राज़ी होना भी सीख लिया था। फिर Noreena की ज़िंदगी ने एक खूबसूरत करवट ले ली। दो साल पहले उसकी अचानक ही मुलाकात असलम से हुई। उस मुलाकात ने आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत का बीज बोया। वक्त के साथ साथ ये पूरा बना, फला और इसकी हरियाली और महक के चर्चे होने लगे। Noreena बाईस तेईस बरस की हो रही थी। असलम अच्छा आदमी था। उसकी अपनी इंजीनियरिंग कंपनी थी और वो इमारतों और पुलों के ठेके भी लिया करता। स्टेटस से इंजीनियरिंग की थी। खासा स्मार्ट और सेल्फ मेड आदमी था। उसने Noreena को चाहा और तलाक के दाग को नज़रअंदाज करते हुए उसे अपनाने के लिए प्रपोज़ल दे दिया, जो बग़ैर किसी तरद्दुद के कबूल कर लिया गया। मंगनी धूमधाम से हुई। उस दिन Noreena की खुशियों का ठिकाना नहीं था। अंदरूनी खुशियों की सारी चमक चेहरे पर निखर आई थी। वो एकदम बेहद हसीन लगने लगी थी। मायूसियों और नामुरादियों के बादल छुट जाने के बाद निखरे निखरे आसमान पर चमकते चांद की रोशनी भी तो बड़ी जानदार होती है। मम्मी भी खुश थीं और चहकती फिर रही थीं। डैडी भी मसरूर थे। उम्मीद के अंधेर नाउम्मीदी के अंधेरों से दमकते महताब का चेहरा जो दिखाई दिया था। लेकिन ये खुशियाँ देर पा नहीं थीं। चंद माह भी उनकी हयात नहीं थी। असलम कारोबारी सिलसिले में यूके गया। वहाँ से जर्मनी और मिडल ईस्ट होना होता हुआ वापस आया। वो बहुत बड़े बिजनेस लेकर आया था।
उसने आते ही Noreena के कान में सरगोशी की, तुम मेरे लिए बहुत लकी साबित हुई हो। मैंने लाखों डॉलर की बिजनेस की है, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। वो हाथ वो इतरा कर उसे तकने लगी थी, लेकिन ये खुशियाँ आर्जी थीं। उसी माह गाड़ी के accident में असलम ख़त्म हो गया। ये सब कुछ ऐसा अचानक और ऐसा गैर मुतवक्के था कि Noreena तो क्या, उसके मम्मी डैडी भी जी जैसे ज़हनी धचके से पागल हो गए। क़यामत टूट पड़ी थी। थान पान सी Noreena, जिसका वजूद पहले ही झटके खा खा कर अपनी हिम्मत और ताकत खो चुका था, उस सदमे को सहार नहीं सका। उस पर दीवानगी का फिट पड़ा और फिर कई माह वो ज़हनी तवाज़ुन के तवाज़ुन में आने के मरहले से गुजरती रही। उसी शॉट्स लगे, दवाइयों से इलाज हुआ, नफ्सियाती मुआलिज से ट्रीट किया गया। तब कई महीनों में जाकर उसकी हालत संभली और अब मामूल पर आ गई थी और उस ज़हनी कर्ब से निकल चुकी थी जो असलम की मौत से मिला था। अब यादें ज़रूर थी, लेकिन उस सच्चाई और हकीकत को उसने ज़हनी तौर पर कबूल कर लिया था। मम्मी डैडी ने उसके पूरा पूरा सेहतमंद होने पर ही तो इतनी शानदार दावत दी थी, इतना एहतमाम किया था, उसकी सेहतयाबी का जश्न मनाया था। लेकिन Noreena की तकदीर में कातिब तकदीर का कलम दुख और कर्ब भी लिखता चला गया। रात एक अजनबी चेहरे में असलम की इतनी मुशाबहत नज़र आई थी कि वो बिल्कुल ही अपसेट हो गई थी और ये बात उसकी मम्मी के लिए परेशान कुन थी। मम्मी हो चाहे अम्मी, ममता के जज्बात तो एक जैसे ही होते हैं। जन्म देने का कुदरती अमल बच्चे के साथ जिन जज्बात को जन्म देता है वो हर माँ के लिए एक तरह के होते हैं। अमीर और गरीब की तखसीस होती है, ना मॉडर्न और रजत की। ये जज्बात हर माँ के सीने में एक जैसे होते हैं, बिल्कुल एक जैसे। जावेद, हाँ भाई तुम उस रात कहाँ गायब हो गए थे? और हाँ वाकई खाने के बाद तुम नज़र ही नहीं आए। हालांकि लुत्फ़ तो खाने के बाद आया। क्यों, गाने बजाने का प्रोग्राम था, क्या मज़ा आया यार, हमने भी अपनी ज़िंदगी में ऐसी महफिल में हिस्सा ले ही लिया। अरशद, जमील और हुमायूं कैंटीन में बैठे जावेद से पूछ रहे थे कि उस दिन क्यों गायब हो गए। डिनर के दूसरे दिन छुट्टी थी, उससे अगले दिन जुम्मा और आज हफ्ते को सब ऑफिस में इकट्ठे हुए थे। लगता है मिस Noreena से डर कर भाग गए थे, अरशद ने छेड़ा। जावेद के कान सुर्ख हो गए। उसने चाय का घूंट लेते हुए तेज़ नज़रों से अरशद को देखा। मुझे तो बेचारी पर बड़ा तरस आया, जमील ने कहा। कहाँ थी वो? उसके बाद वो भी नज़र नहीं आई, अरशद ने जवाब दिया। जावेद ने उनकी तरफ देखा लेकिन बोला कुछ नहीं। अरशद को मजाक सूझा, हंस कर बोला, बन जाओ असलम या। जमील ने शोखी से कहा। वो क्या बनेगा, खुदा कसम मुझे कभी असलम कहती ना तो उसी वक्त कदमों में गिर कर कहता, मैं बंदा बेदाम हूँ, बाखुदा मुझे असलम ही समझिए, ज़िंदगी बन जाएगी मेरी।
जमील ने हाथ जोड़कर इतने मज़हका खेज़ अंदाज़ में कहा कि हुमायूं और अरशद तो हंसे ही, जावेद भी जो संजीदा बना बैठा था मुस्कुराए बगैर नहीं रह सका। तीनों बारी बारी तमस्खराना अंदाज में बातें करने लगे। जावेद पहले तो चुप रहा, फिर बोला, तुम लोगों को आज और कोई मौजू नहीं मिला? ओ मेरे यार, यही तो आज का मौजू मौजू तरीन मौजू है। अरशद बोला, आज की ताज़ा खबर। जमील ने गा कर कहा। हुमायूं ने मेज़ बजाते हुए जमील की बात दोहराई, ताज़ा खबर, ताज़ा खबर। जावेद बेहद संजीदा हो गया, प्याली मेज़ पर रखते हुए बोला, कुछ बातें ऐसी होती हैं दोस्तों जो मजाक में भी अच्छी नहीं लगती, चाहे कितनी बेज़रर क्यों ना हो। तीनों ज़रा शर्मिंदा से हुए, लेकिन एक लम्हे के बाद जमील ने कहा, ये मजाक भी है और हकीकत भी। क्या तुम्हें मिस Noreena ने असलम नहीं कहा? नहीं समझा? बताओ ना। वो ज़हनी मरीज़ा रह चुकी है और तुम सबको इल्म है उनके साथ कितनी बड़ी ट्रेजेडी हो चुकी है। तीनों शर्मिंदगी से एक दूसरे को देखने लगे। और तुम लोग ये भी जानते हो कि मैं शादीशुदा हूँ, मेरी एक बच्ची है, मैं अपने हालात से मुतमईन हूँ और एक भरपूर ज़िंदगी गुजारा हूँ। ओ यार छोड़ो, तुम कहाँ से कहाँ पहुँच गए, हम तो वैसे ही छेड़े थे। अरशद ने प्याली खाली करके सिगरेट निकाला, सिगरेट के सिरे को होंठों और ज़ुबान से गीला किया, फिर सिगरेट की डब्बी पर एक दो बार मारा। हमने तो सरसरी सी बात की है। जमील ने माचिस जलाकर पहले अरशद के होंठों में दबा सिगरेट सुलगाया, फिर अपना सिगरेट सुलगाने के लिए जलती माचिस की तीली दोनों हाथों में बंद प्याले में सिगरेट तक ले गया। सिगरेट सुलगा कर उसने एक लंबा कश लिया और अरशद ने धुआं जावेद के चेहरे पर छोड़ते हुए जमील को आंख मारी। दोनों मुस्कुराने लगे। तुम तो इतने संजीदा हो गए हो जैसे जैसे जमील कुछ समझते हुए झिझका, लेकिन हुमायूं ने हंसते हुए बात पूरी कर दी, जैसे उसने बरमाला तुम्हारे गले में डाल दी हो। सबने कहका लगाया। जावेद झल्ला कर उठ खड़ा हुआ। छुट्टी का वक्फा ख़त्म हो रहा था। जावेद आगे आगे और तीनों पीछे पीछे ऑफिस की इमारत में आ गए और अपने अपने ठिकानों पर बैठकर काम करने लगे। जावेद भी अपनी सीट पर आ बैठा। उसका जी कुछ उचाट उचाट सा था। उस रात का वाक़या ज़हन पर असरअंदाज था और छुट्टी और छठी हिस्स कुछ ना कुछ होने का अलार्म दे रही थी। जावेद ने अपने सामने रखी तीनों फाइलों पर निगाह डाली, फिर हल्के नीले कवर वाली फाइल अपने सामने खोलकर बैठ गया। उस माह की जितनी ट्रांजैक्शंस हुई थी उसी फाइल में थी। वो फाइल खोलकर काम में मसरूफ़ हो गया। बाबूजी, चपरासी ने करीब आकर कहा तो वो सर उठाकर उसे इस्तिफ़हामिया नज़रों से देखने लगा। इशफाक साहब ने बुलाया है। मुझे? हाँ, ये फाइल देखनी है। कहाँ है फाइल लेकर आए? अच्छा आता हूँ। वो जल्दी जल्दी फाइल पर पिन से निशान लगाने लगा। थोड़ा सा ही काम तो बाकी था। तेज़ी से कलम चलाते हुए उसने काम ख़त्म किया और फाइल उठाकर कमरे में चला गया। ये छोटा कमरा था। इशफाक साहब यहाँ ही बैठते थे।
सार्को वाली फ़ाइल यही है ना? जी। अंदर ले जाओ, बड़े साहब चेक करना चाहते हैं। इशफाक ने फ़ाइल खोल कर एक नज़र देखी और फिर उसकी तरफ बढ़ा दी। नूर अहमद के ऑफिस में जाते हुए जावेद का दिल बेतरह धड़क उठा। चंद लम्हे वो तज़ब्ज़ुब के आलम में रहा। क्यों जावेद साहब, काम पूरा नहीं किया? इशफाक ने पूछा। नहीं सर, कंप्लीट है, वो बोला। फिर ले जाओ, खड़े क्यों हो? जाता हूँ सर। वो टेक कर दरवाज़ा खोलकर आहिस्तगी से आगे बढ़ा। दरवाजे पर खड़े खड़े उसने पूछा, मैं अंदर आ सकता हूँ सर? नूर अहमद रिवॉल्विंग चेयर पर बैठे पाइप पी रहे थे। शानदार ऑफिस था। हीटर ने कमरे की फ़िज़ा खुशगवार बना रखी थी। ऑफिस टेबल काफ़ी बड़ी थी। एक तरफ फ़ोन रखे थे, दूसरी तरफ फाइलें, ट्रे में आज की डाक पड़ी थी। नूर अहमद साहब कुछ गैर हाजिर थे। हमेशा दफ्तर में वो चाको चौबंद रहते, काम के वक्त काम के आदी थे। आज खिलाफ मामूल बड़े तसाहुल से कुर्सी को हौले हौले इधर उधर घुमाते पाइप पी रहे थे। आ जाओ। उन्होंने एक जगह रुककर दोनों कोहनियाँ टेबल पर टिका दी। ये सार्को की फ़ाइल है सर। जावेद ने मुअद्दबाना फ़ाइल मेज़ पर रख दी। नूर अहमद ने एक भरपूर निगाह उस पर डाली। वो अंदर ही अंदर कांप सा गया। बैठो नूर अहमद, बैठो, नूर अहमद ने बड़ी शफ़क़त से कहा। वो सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। फ़ाइल नूर अहमद ने एक तरफ कर दी और जावेद को यूं तकने लगे जैसे उसका भरपूर जायज़ा ले रहे हों। फिर उन्होंने पाइप ऐशट्रे में रखकर हाथों की मुट्ठियों पर माथा टिका दिया। चंद लम्हे गुजर गए। जावेद बड़ा बेचैन हुआ। मिस्टर जावेद, नूर अहमद ने सर उठाकर उसे बगौर देखा। Yes sir. वो बड़े गमगीन अंदाज में मुस्कुराए, फिर बोले, तुम कब से मेरे यहाँ मुलाजमत कर रहे हो? सर, इस नवंबर में पाँच साल हो गए हैं। कमाल है, पाँच साल? Yes sir. और मैंने आज तक तुम्हें बगौर देखा नहीं। जी, Noreena ने उस रात गलत नहीं कहा। तुम तो लगता है असलम के भाई हो। बिल्कुल वैसी शक्ल सूरत, कद, जिस्म, हत्ता के देखने और बातें करने का अंदाज भी वही है। हैरत की बात है सर, मैंने असलम साहब को कभी देखा ना उनसे कोई रिश्तेदारी है। वैसे नाक नक्शा तो उससे कुछ फ़र्क है, लेकिन मुशाबहत बहुत ज़्यादा है। होगी, तुम शायद मेरी बेटी के साथ होने वाली ट्रेजेडी से आगाह नहीं हो। वो मुज़्तरबाना उन्हें देख कर बोला, कुछ सुना ज़रूर है, असलम शायद उनके मंगेतर थे और किसी हादसे में कार accident. ओह, मौके पर ही हलाक हो गए। हाँ। फिर वो चुप हो गए। चंद लम्हों बाद जावेद उठते हुए बोला, मैं जा सकता हूँ सर? हूँ। वो उठकर ऑफिस से बाहर आ गया। Noreena की मम्मी और डैडी लॉबी में बैठे थे। मम्मी स्वेटर बुन रही थी। सोशल वेलफेयर की तरफ से मीना बाजार लग रहा था, उसमें ये स्वेटर उन्होंने देना था। वो खासी मशहूर और मकबूल सोशल वर्कर थी। बेटी की परेशानियों से फ़रार का हल उन्होंने यही ढूंढा था। आम बेगमात की तरह वो सिर्फ तस्वीरें उतरवाने और अखबारी बयान देने की गर्ज़ से ये काम नहीं करती थीं। अपनी सोचों और तफक्कुरात से निजात पाने के लिए उन्होंने ये तरीका इख्तियार किया था।
नूर अहमद साहब का वक्त भी कारोबार में गुजरता था, लेकिन आए दिन नई से नई अफ्ताद पड़ जाती तो दोनों का हौसला जवाब देने लगता। Noreena उसी दिन से गुमसुम थी, गो हवास में थी, फिर भी बदहवास लगती थी। हम क्या कर सकते हैं? नूर अहमद ने बेचारगी से बीबी की तरफ देखा। दोनों काफ़ी देर से हालात का जायज़ा ले रहे थे। मैं तो कहती हूँ, क्या रुक क्यों गई? भाई उस आदमी का अता पता मालूम करो। वो मेरे दफ्तर में अकाउंट्स क्लर्क है। क्या हुआ, पढ़ा लिखा तो कुछ ना कुछ होगा। बीए है। फिर क्या सोचते हो? सोचने की बात तो है ही। सोचने की बेशक है, लेकिन देर करने की नहीं। आप Noreena की हालत देख नहीं रहे? देख रहा हूँ। अच्छी भली होगी थी, हर काम में दिलचस्पी लेने लगी थी, बस उसी दिन से फिर डूबती जा रही है। मुझे तो होल आता है उसे देख देख कर। घर से भी निकलना छोड़ दिया, किसी सहेली के यहाँ भी नहीं जाती, मेरी दोस्तों से नहीं मिलती। अपने कमरे में बिस्तर पर औंधे पड़ी सोचों में गुम रहती है। तुमने कभी उससे पूछा कि ऐसा क्यों करती है? हाँ, पूछ कर उसे और मुस्तरब करूं। फिर भी मेरे ख्याल से उसे उस आदमी से मिलने जुलने देना चाहिए। हम्म, हो सकता है वो असलम को उसमें तलाश कर ले और ये भी मुमकिन है कि उसे मिलने जुलने पर पूरी तरह एहसास हो जाए कि ये आदमी असलम नहीं है। बात तो ठीक है। मैं डॉक्टर अफंदी के पास गई थी। ओह अच्छा, इसीलिए नफ्सियाती इलाज तजवीज़ कर रही हो। उन्होंने यही कहा है। ठीक है, मैं कल जावेद से बात करूँगा। बात क्या करनी है, उसे कल शाम चाय पर मदऊ करें, ये भी ठीक है। नूर अहमद ने एक गहरी सांस छोड़ी। कुछ देर वो कुर्सी पर पड़े रहे, फिर वॉल क्लॉक पर नज़र डाली। ठीक पाँच बजे उन्हें एक मीटिंग में जाना था। वो उठ खड़े हुए। Noreena की मम्मी ने भी सिलाइयाँ रख दी। दोनों बेटे कॉलेज से आ गए थे। नवीद एफएससी मेडिकल कर रहा था और सईद ने उसी साल कॉलेज में दाखिला लिया था। हेलो बेबी। हूँ, मुझे बेबी ना कहा करें अब्बू। तो क्या कहा करूँ अपने बेबू को? सादिया बानो अब्बू जी। ओहो, हम तो इतना ख़राब सा नाम नहीं पुकार सकते, हम तो बेबी ही कहेंगे। मैं रूठ जाऊंगी, फिर मानूंगी भी नहीं। ना ना ना, ऐसा मत करना सादिया बानो जी, हम रूठें तो हम बेमौत मर जाएंगे। हाय अल्लाह ना करे। बाप बेटी की चहलें सुनकर फ़ाखरा जल्दी से बोली। आज ये मुख्तसर सी फैमिली बेहद खुश थी। सुबह सुबह ही जावेद को फ़ाखरा ने यज़मुर्दा जानफरा सुनाया था। उसकी तबीयत कई दिनों से ख़राब रहती थी। सुबह की सुबह भी उबकाइयाँ आ रही थीं कि जावेद ने पूछा, किसी डॉक्टर के पास जाओ ना, रोज़ ही सुबह सुबह दिल मतलाता है। और फ़ाखरा ने एक हिजाब आलूद मुस्कुराहट उस पर डाली तो वो कुछ कुछ समझ गया। फ़ाखरा को दोनों बाजुओं से थाम लिया। सच? फ़ाखरा ने दिलबरी से सर इस बात में हिलाया। उससे कितनी शर्म आ रही थी। बेटी के बेटा। फ़र्त मुसर्रत से झूलते हुए उसने फ़ाखरा को अपने सीने में समो लेने की कोशिश की। फिर बेबी अंदर आ गई तो उसने उसे उठाकर हवा में दो तीन बार उछालते हुए कहा, बेबू बहन लोगी या बाही? कहाँ है? आ जाएगा। कब अब्बू? यही कोई आठ महीने बाद। कहाँ से आएगा? बस करो बेबी, क्या बातें किए जा रहे हैं।
उसे मत कहो जी कुछ। आपकी और आपके साहबज़ादा की अहमियत अपनी जगह और हमारे बेबी को अपनी जगह। इस प्यारे प्यारे गोले मटोले से तो कोई नहीं मिल सकेगा। फ़ाखरा हंस पड़ी। साहबज़ादा, उसने ज़ेर लब दोहराया। फ़िक्र ना करो, साहबज़ादा ही आएगा। हूँ, वो शान तफ़ाख़ुर से मुस्कुरा रही थी। और अब जावेद दफ्तर से आया तो खुशी से साइकिल डेवड़ी में ही दीवार के साथ गिराते हुए फ़ाखरा को खुशखबरी सुनाई। मैं सुपरवाइज़र हो गया हूँ फ़ाखरा, मेरी तनख्वाह दो सौ रुपये बढ़ गई है। अल्लाह फ़र्त मुसर्रत से फ़ाखरा का चेहरा चमक उठा था। जावेद ने लड्डुओं का दो सेर का डब्बा बीवी को देते हुए कहा, मैं मिठाई साथ ही ले आया, पता था ये खबर सुनते ही बाजार दौड़वाओगी। वो मुस्कुरा मुस्कुरा कर जावेद को तकने लगी। ये हमारे साहबजादे की किस्मत जागी है फ़ाखरा जानी, उसने बीवी के कान में सरगोशी की। उसने यूं ही असबाब में सर हिला दिया और लड्डुओं का डब्बा मेज़ पर रखकर थाल लेने नीचे बावर्ची खाने में चली गई। जावेद बेबी से खेलने लगा। बेबी चार साल की हो रही थी, बेहद बातूनी थी। उसकी प्यारी बातें सुनकर माँ बाप दोनों ही निहाल होते थे। फ़ाखरा थाल मिलाकर थाल लाकर उसमें लड्डू रखने लगी। मोहल्ले में आठ दस घर थे, सब कुछ उन्हीं की तरह के लोग थे। एक आध घर ही तबकाती लिहाज से उनसे अलग होगा, वरना सभी महंगाई के उस ज़माने में आटे दाल के चक्करों में सरगर्दा नज़र आते। मोहल्ले में छोटी छोटी खुशियाँ और छोटे छोटे दुखों की सांझ थी। किसी के घर में कोई खुशी का लम्हा सरसराता तो बाज़ार से बूंदी के छोटे छोटे लड्डू आ जाते। तीन या चार लड्डू फ़ी घर के हिसाब से तकसीम करने वाला ये समझता कि उसने खुशी के इस सरसराते लम्हे का ऐलान कर दिया है। जावेद के यहाँ तो आज खुशियाँ बटना थीं, दो दो खुशियाँ थीं। फ़ाखरा तीन तीन फ़ी घराने के हिसाब से लड्डू रखने लगी तो पलंग पर बैठा जावेद शोखी से बोला, कुल तीन तीन लड्डू तो और दो दो खुशियाँ और तीन तीन लड्डू, दो दो? हाँ मेरी जान, दो दो। जावेद ने अपनी खूबसूरत आंखों को शोखी से घुमाकर उसके पेट की तरफ इशारा किया तो वो सुर्ख हो गई। चमकती आंखों से उसे घूरा और फिर उसने तीन तीन की जगह पांच पांच लड्डू रख दिए। जावेद ने एक लड्डू उठाकर आधा बेटी के मुंह में डाला, आधा खुद खा लिया। आहा, बच्ची मज़े से लड्डू खाने लगी। तीन महीने का एरियर भी मिलेगा। जावेद ने बेबी को फिर उछाला। अच्छा जी, पहले बताया ही नहीं। फ़ाखरा बोली, तुमसे क्या छुपा रखा है भली लोग, जो कुछ मेरा है वो तुम्हारा, हमारी तो जान भी अपनी नहीं। जिस्म, रूह, दिल, दिमाग सब तुम्हारा है। फ़ाखरा मुसर्रत और तफ़ाख़ुर की बुलंदियों को छूने लगी। चेहरा चमक उठा और आंखों में अकीदत और मोहब्बत के लामतनाही सिलसिले फैल गए। शाम फ़ाखरा ने दो सेर लड्डू और मंगवाए। जावेद की बहनों और भाइयों को तरक्की की खुशखबरी सुनाने वो खुद गई। जावेद उस पर जैसे निछावर हो गया। उसके गरीब बहन भाइयों का जिस तरह फ़ाखरा ख्याल रखती थी, वो जानता था कि बहनों और भाइयों का रद्द अमल मुखालिफ होता है। वो फ़ाखरा की आला ज़र्फ़ी का कायल था।
वो सबका तर्ज अमल देखता था, लेकिन फ़ाखरा की ज़ुबान पर कभी हर्फ़ शिकायत नहीं आया था। कभी कभी जावेद खुद ही कहता, तुम्हें उन लोगों के तर्ज अमल से मायूसी तो होती होगी, बुरा भी लगता होगा। हरगिज़ नहीं। वो कहती, मैं किसी से बदनीयत नहीं हूँ। अल्लाह ताला नीयतों को जानता है और उसका फल भी देता है। खुदा ने मुझे एक पुरसकून घर दिया है, टूट कर चाहने वाला शौहर और फूल से बच्चे। क्या ये उसका इनाम नहीं? जावेद जानो दिल से उस पर फ़िदा हो जाता। दिन कितने सुकून से गुजर रहे थे। गेट पर चौकीदार ने उसे रोका। किससे मिलना है? नूर अहमद साहब घर पे ही होंगे? जी हाँ, आपका नाम जावेद अहमद तो नहीं? चौकीदार ने रास्ता देते हुए कहा। जावेद साइकिल से उतर चुका था, उसे गेट के अंदर लाकर बोला, जी हाँ, मैं जावेद ही हूँ, तशरीफ़ ले चलिए। चौकीदार का टंडे मार लहजा एकदम नरम हो गया। जावेद ने अंदाज़ा कर लिया कि नूर अहमद उसके इंतज़ार में है। साइकिल यहीं खड़ी कर दूँ? जावेद ने पूछा। जी कर दें, मैं यहीं बैठा हूँ। बेगम साहिबा और साहब आप ही का इंतज़ार कर रहे हैं। पार्टी वगैरह कोई? नहीं साहब, मुझे तो इल्म नहीं। जावेद ने साइकिल स्टैंड पर खड़ी करके लॉक लगाया और वहीं खड़े खड़े ड्राइवे के दोनों तरफ कुशादा छतों पर निगाह डाली। सह पहर ढल रही थी, सूरज तेज़ी से नीचे जा रहा था और उसकी किरणों की रंगत उड़ी जा रही थी। सर्दियों के दिन भी कितने मुख्तसर होते हैं। सुबह की आंख खुलती है, पूरी तरह बेदार भी नहीं हो पाती कि ज़वाल शुरू हो जाता है। आज सर्दी कदरे कम थी, दोपहर तो धूप खासी जानदार थी, अब कुछ कुछ ठंडा उतर रही थी। जावेद ने ठंडी पतलून पर जर्सी पहन रखी थी। शहर से यहाँ तक साइकिल चलाते आया था। मांगों में थकान, टांगों में थकान और सर्दी से हल्का हल्का दर्द महसूस होने लगा था। कुशादा और ख़ूबसूरत लानों में घिरी सुर्ख छतों वाली कोठी बड़ी शानदार थी। सुर्ख छतों पर सब्ज़ बेलें बड़े तसाहिल से पड़ी थीं और लानों में मौसमी फूल सब्ज़े में घिरे बेहद भले लग रहे थे। दरवाजे पर पहुंचकर जावेद ने एक नज़र सागवान के खूबसूरत दरवाजे पर निगाह डाली। नूर अहमद की इमारत एक एक चीज़ से बोल रही थी। बेल होने पर दरवाज़ा बेल होने पर दरवाज़ा खुला और एक नौजवान मर्द ने जो हुलिये से उस घर का मुलाजिम दिखाई देता था उसे देखकर पूछा, जावेद साहब? जावेद ने हैरानगी से उसे देखा और सर इस बात में हिलाया। वो मुस्कुराते हुए बोला, तशरीफ़ लाइए। उसकी रहनुमाई में जावेद ड्राइंग रूम में जा पहुंचा। तशरीफ़ रखिए। उसने वसी और अरीज़ ड्राइंग रूम में एक नरमो गदाज़ सोफ़े पर उसे बैठने के लिए कहा। मैं साहब को इतला करता हूँ। जावेद सोफ़े पर बैठ गया और हैरानगी से ड्राइंग रूम की आराइश और ज़ेबाइश देखने लगा। उसे आज नूर अहमद की तरफ से चाय का बुलावा मिला था। वो आ गया था। उसका ख्याल था कि पार्टी वगैरह होगी, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी। वो कुछ उलझ सा गया। कमरे का साजो सामान, बेशकीमत आराइशी चीज़ें और नवादरात, पेंटिंग्स, कालीन, झाड़, फानूस, सारी चीज़ें तकते हुए वो सोच में डूब गया।
हेलो जावेद। नूर अहमद अपना पाइप पकड़े अंदर आ गए। बड़े तपाक से उसका खैर मुकदम किया। वो उठते हुए झिझक कर बोला, अस्सलाम वालेकुम सर। नूर अहमद ने मुसाफे के लिए हाथ बेतकल्लुफ़ी से बढ़ा दिया, जिसे जावेद ने छू। बैठो। वो बैठ गया। नूर अहमद भी उसके करीब ऊंचे तकिए वाली गद्देदार कुर्सी पर बैठ गए। मैंने आज तुम्हें चाय पर बुलाया है। नूर अहमद पाइप का कश लेते हुए बोले, सिर्फ मुझे सर? हाँ। वो कुछ नहीं कह सका, खामोश रहा। नूर अहमद बोले, तुम मुझे अपने बच्चों की तरह लगते हो, बहुत खुशी हुई कि तुम आए। जावेद का दिल एकदम धड़का। इस नवाजिश के पसे पर्दा ज़रूर कुछ था, वरना ये लोग, वो जानता था ये लोग अपने मातहत से इस तरह बेतकल्लुफ़ नहीं होते। उसके जहन में उस रात का डिनर लहरा गया। उस पर घबराहट सी तारी हो गई। कुछ कहने को था कि Noreena अपनी मम्मी के साथ आ गई। ताज़ीमन वो उठ खड़ा हुआ। बैठो बैठी बैठो बेटे। सुर्ख सफ़ेद भारी भरकम सी मम्मी ने उसके कंधे पर शफ़क़त से हाथ फेरा। उसने बैठते हुए Noreena पर निगाह डाली। सादा से ऑफ वाइट लिबास पर उसने हल्के ब्राउन रंग की पतली सी जर्सी पहन रखी थी। उसके ब्राउनिश स्याह बाल खुले थे और चेहरे का सुनहरा रंग दमक रहा था। उसकी गहरी और बड़ी बड़ी आंखों में खुशी के साए लहरा रहे थे। उसका जिस्म मुतनासिब और कद बड़ा मौज़ूं था। हाथ और पाँव भी बड़े खूबसूरत थे। नाखूनों पर ब्राउनिश शेड की नेल पॉलिश लगी थी। ब्राउन बिल्कुल brown less sandal brown buckle less sandal में जकड़े उसके सुनहरी पाँव और नेल शुदा नाखून बड़े खूबसूरत लग रहे थे। वो उसके हुस्न से कुछ मरूब सा हो गया। जाने वो इतनी हसीन थी भी या नहीं, लेकिन वो उस वक्त खासी हसीन लग रही थी। मम्मी ने आते ही बेतकल्लुफ़ी से बातें शुरू कर दी। Noreena सिर्फ हैरत व इश्तियाक से उसे तक रही थी। जब मम्मी तारुफ और अच्छी खासी केस हिस्ट्री बयान कर चुकी तो Noreena ने सिर्फ इसी कदर कहा, हू बहू असलम की तरह है। असलम को भूल जाओ बेटे, ये जावेद हैं। ये बहुत अच्छे और मुखलिस इंसान हैं, इनसे मिलकर तुम्हें खुशी होगी। हाँ हाँ डैडी, मैं इन्हें देखकर ही खुश हो गई हूँ। खुदा करे इनकी आदतें भी असलम जैसी हों। फिर असलम? वो खिलखिला कर हंस पड़ी। मम्मी ने मुतफ़िकराना अंदाज में उसे देखा। जावेद नकरई घंटियों की आवाज़ में गुम हो गया। वो हंसी पर काबू पाते हुए बोली, डैडी मेरे हंसने से भी आप फ़िक्रमंद हो जाते हैं, रोने से भी, हंसूं भी नहीं, फिर क्या करूं? बातें करो। जावेद तो बोल ही नहीं रहे, तुम बातें करो, वो जवाब देंगे। ठीक है, वो मुस्कुरा रही थी। मम्मी चाय के लिए उठ गई। नूर अहमद फाइल्स के वर्क गर्दानी करने लगे। Noreena पहले झिझकते हुए जावेद से मुखातिब हुई, लेकिन जल्दी बेतकल्लुफ़ी से बातें करने लगी। जावेद हूँ हाँ और कभी मुख्तसर अल्फाज में उसकी बातों का जवाब देने लगा। चाय की ट्रॉली आई तो मम्मी भी आ गई। चाय के लिए खासा एहतमाम किया गया था और मम्मी तो जैसे सदक़े वारी हुई जा रही थी। बेटे के चेहरे पर खिलने वाली मुसर्रतों के फूल वो हर कीमत पर ख़रीदना चाहती थी।
चाय के बाद मम्मी डैडी दोनों उठ गए। जावेद पर घबराहट मुसल्लत होगी जिसे Noreena ने भांप लिया। वो मुस्कुराई। आप बहुत शाय हैं। जी जी। वो हकला गया। असलम ऐसा नहीं था, बड़ा बातूनी था। कभी कभी मैं उसकी बातों से उकता भी जाती थी। हम्म। आप बातूनी नहीं हैं, ये अच्छी बात है, मुझे पसंद है। जावेद ने घबरा कर उसकी तरफ देखा, वो मुस्कुरा दी। मुलाजिम ट्रॉली वापस ले गया। जावेद चंद लम्हे खोया खोया बैठा रहा। उसे Noreena की निगाहें अपने चेहरे पर महसूस हो रही थीं। आए बाहर चलते हैं। कहाँ? लॉन में, बाहर ठंड होगी। हाँ होगी ज़रूर, लेकिन मौसम बड़ा खूबसूरत है। वो चंद लम्हे चुप रहा, फिर बोला, अब इजाज़त चाहूँगा। क्यों? काफ़ी देर हो गई है। वो हंस पड़ी, फिर बोली, आप तो लड़कियों की तरह डर रहे हैं। वो चुप रहा। आपको म्यूज़िक का शौक़ है? कुछ लम्हे तवक्कुफ़ करने के बाद Noreena से ने पूछा, जी कुछ है तो कुछ सुनना पसंद करेंगे? उसने सिर्फ Noreena को देखा। Noreena उठी और एक कोने की खूबसूरत सी मेज़ पर रखे शानदार डेक की तरफ बढ़ी। जावेद बेचैनी सी महसूस कर रहा था। एक नौजवान लड़की से इस तरह घुल मिल कर बैठना और बातें करना उसने कब सीखा था? उसके माहौल में तो बीवी से भी सबके सामने बेतकल्लुफ़ी नहीं बरती जाती। Noreena ने डेक पर एक अंग्रेज़ी गाने की धुन लगा दी। वो फिर अपनी जगह पर आ बैठी और जावेद के चेहरे को बगौर देखने लगी। शायद वो असलम के तासुरात उसके चेहरे में ढूंढ रही थी। जावेद ने फिर बेचैनी सी महसूस की। कमरे में इंग्लिश म्यूज़िक का ज़ीरो बम गूंज ज़ेरो बम गूंज रहा था, जिसकी लय पर Noreena होले होले पाँव हिला रही थी। वैसे आपको कौन सा म्यूज़िक पसंद है? Noreena ने पूछा। जावेद ने कहा, मशरकी। ओह, Noreena बोली, पहले बता देते, बहुत अच्छी अच्छी कैसेटें हैं। वो फिर उठकर डेक की तरफ गई। चंद लम्हों बाद कमरे में सितार पर राग बहारी की खूबसूरत आवाज़ लहरा रही थी। जावेद की रग शौक रगे शौक फड़क उठी और वो पूरी दिलचस्पी से सितार का कैसेट सुनने लगा। Noreena बार बार उसे तक रही थी। उसे तकने में ही गर्मजोशी शामिल थी जिससे जावेद घबरा जाता। कुछ देर दोनों कैसेट सुनते रहे। Noreena बोली, म्यूज़िक में भी आपका टेस्ट असलम से मुख्तलिफ है। वो तो डिस्को म्यूज़िक का दीवाना था। जावेद ने निगाह भर कर उसे देखा। वो फूल की तरह खिल गई, मुस्कुरा कर बोली, डिस्को म्यूज़िक मुझे कतन पसंद नहीं, लेकिन असलम की खातिर। अब इजाज़त दीजिए। जावेद उठ खड़ा हुआ। वो Noreena की बात अधूरी छोड़कर खड़ा हो गया। Noreena भी उठ खड़ी हुई। फिर कब आएंगे? जावेद ने कोई जवाब नहीं दिया। वो कमरे से बाहर जाने लगा। मैं इंतज़ार करूँगी, उसने उसके साथ साथ कदम उठाते हुए कहा। वो कुछ नहीं बोला। दोनों बाहर आ गए। खुदा हाफिज़, जावेद ने उसकी तरफ देखे बगैर कहा और तेज़ तेज़ कदमों से चलता गेट की तरफ आ गया जहाँ उसका साइकिल थी। शाम उतर आई थी, सर्दी कुछ बढ़ रही थी। जावेद गर्म कमरे से बाहर निकला था, इसलिए कपकपाहट सी महसूस हुई। साइकिल का ताला खोलते हुए उसने दस्दीदा नज़रों से देखा। पोर्च में Noreena खड़ी उसे ही तक रही थी। जावेद को उसने हाथ हिलाया, जवाबन उसे भी हाथ हिलाना पड़ा। वो साइकिल घसीट कर गेट से बाहर आ गया। इतनी बड़ी कोठी से पुरानी साइकिल पर बैठकर जाते हुए उसे कुछ अजीब सा लगा।